नमस्कार स्वागत है आप सभी का वाईटी एजूकेशन में बिहार दरोगा प्रारंभिक परेक्षा 2022 कितने पदों की वेकेंसी आ सकती है क्या हमारी रणनेती होनी चाहिए कौन-कौन से बुक पढ़े और क्या पिछले एक्जाम के तरह ही इस एक्जाम का भी पैटर्न रहेगा या स्लेबर्स में कुछ बदलाव होगा सब कुछ जानेंगे इस वीडियो के मात्यम से मैं एक छोटा सा बात यहाँ पे आप लोगों तक कहना चाहता हूं कि जिनका भी पीटी 2017-2018 वाला जो वेकेंसी था 1717 उसमें अगर नहीं हुआ आपका कोई बात नहीं 2446 वाले में नहीं हुआ पीटी में कोई बात नहीं बाइस और तीरह में भी पीटी नहीं निकल पहां तो यह आपके लिए एक दुर्भाग पुर्णवात है, चुकि आपका पीटी ही नहीं निकल पा रहा है तो आपको मेंथ उनकाल कर PEE अदू early लेकिन पीटी के पहले दुसरे राउंट से बाहर हो गया बहुत सारे स्टुडेंट ऐसे हैं जो कि यहां पे पीटी तो निकला लेकिन मेंस में अच्छा स्कोर ही नहीं कर पाएं तो मैं उनको भी कहना चाहूंगा कि तो को हिम्मत नहीं हारना है जब भी आपको हिम्मत ऐसा ल पहुचना यह तेरी कोसिस तुझको कहां तक ले जाएगी यह तेरी कोसिस तुझको कहां तक ले जाएगी तेरी मंजिल खुद तुझ तक चलके आएगी या मंजिल तुझ तक पहुचाई जाएगी तो यह जो मंजिल है यह जो आपका सपना है पिहार दरोगा बनने का इसी सपने के बारे में चर्चा होगी इस वीडियो के मात्यम से वीडियो पसंद आएगा तो आप लोग लाइक शेयर जरू करेंगे मुझे आसा है कि आप वही छात्रे जो कि एक बार फिर से अपने हिम्मत जोड़कर इस तैयारी में लगेंगे मुझे पता है कि बहुत सारे छात् तो उसको आप लोग दर किनार कीजिए लड़िये तो कि यहां पर जब तक लड़ेंगे नहीं तब तक आपको मिलेगा नहीं कुछ आपको अपने पढ़ाई के साथ अपने हग की भी लड़ाई लड़नी पड़ेगी और मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि जाके पत्थर बाजी क गोली बंदू कीजिए या फिर लाठी वाची चलाइए सरकार के ऊपर हमारा देश आज भी महात्मा गांधी के देश के नाम से जाना जाता है तो हमारा देश जब आज भी उस तरह से अपना हक मांग कर छीन ले सकता है हमारे देश के युवा अगर उसके लिए सक्षम है त तो खेर मैं यहाँ पर एक रणीती बताने आया हूँ जो कि आपके आने वाली परिक्षा बिहार दरुगा के लिए बहुत ही जादा महत्तकून है अब चर्चा करते हैं कि इस परिक्षा के लिए क्या-क्या महत्तकून चीज़ें तो पांच चीज़े ध्यान रखेगा मैं द भॉकाल मतलब क्या सब्सक्राइब क्या है इसमें आप यूपीएसी निकाल लीजे बीपीएसी निकाल लीजे और कहीं एसे जगा पर पोस्ट हो जाईए जहां पर सिर्फ आपको और आपके परिवार के अलावा और कोई नहीं जानता लेकिन यह ऐसी बहाली है जो आपके अ तो वो इनको देखना होता है अब यहां से आपका दाई तो बनता है कि आप उस चीश को कैसे सही से लेकर जा रहे हैं आगे हो सकता है कि आपके अंदर थुरा सा घमंड आ जाए और आप घूस खोरी में चले जाए मनलब घूस खाने लग जाए तब तो भाई यह मेहनत हमार भी वेकार हो जाएगी आपको दरोगा बनाने में लेकिन इस बात का ध्यान रखना इस भौकाल को बनाए रखना है क्योंकि आपका सच्चाई इमंदारी ही आपके आने वाले भविश्य को निधारित करता है तो अपने आप में यह वेकेंसी भौकाल है और आप यूपेसी निकाल कर भी इस पद्र का आनंद नहीं ले सकते हैं तो एक छोटी सी सुरुवात है आपके करियर की तो यहां से कीजिए बिहार दरोगा का फॉर्म जरूर भरिये हो सकता है कि आने में आपको इस परिक्षा को देने में बहुत कठी नहीं होगा सामय जिलना पड़े पेपर दर्ध खतम हो जाएगा तो एक बार फिर एक बार फिर आपको अपने तरफ से महनत करना होगा उठाइए कलम और कौपी बैठ जाएए अपने रणीती को देखिए बुक बटोर ये और बुक बटोर कर पढ़ना सुरू कर दिजिए और दूसरा जो है यहां पर दोस्तों मैं बात करूंगा इस प्रिलिंग्स को लेकर कि आप जो है खुद को कैसे प्रिपेर करें माइंडसेट कैसे करें तो आप लोगों के लिए बहुत सरी ऐसे वीडियोज हैं जो की यूटूब पर भी पढ़े हुए या फिर आपके कुछ ऐसे टीचर जो की बिहार दरोगा या बि सफलता मिलती है बट स्मार्ट वर्क को अगर जोड़ दे उसमें तो जल्दी मिल जाती है इसलिए आपको ऐसे इंट्रिव्यूज देखने होंगे है ना आपको ऐसे साक्षातकार देखने होंगे जहां पर विहार दरोगा के स्टुडेंट से जो की सफल स्टुडेंट है उन प्रिपयर कीजिए खुद को देखिए कोन-कोन से ब होअ कौन कोन से COACHING इंस्सीट जाते घैंधोर कि क्या टेस्ट शीं हाना अच्छा है या वोग पड़नार अच्छा है उन से दे कि उन हाँ से तो कुछ न जो तो एक रंड़ मिलेग तो ये सारी चीज आए है यहारए अत यह syllabus ही आपको बता सकता है और यह syllabus में क्या पढ़ना है चुकि मैंने क्या बोला आपको की smart work करना पढ़ने के लिए तो पुरा book पढ़ा हुआ है आप इतिहास का book बै उठाएंगे या quality का book उठाएंगे तो आपको पढ़ते पढ़ते style भी जाएगा आपका course खतम नहीं होगा लेकिन आपको syllabus की अनुसार अगर आप पढ़ते हैं तो आप विदिन six month आप प्रिपियर हो जाएंगे अगर आप फ्रेश कंडिडेट हैं तो अगर आपने exam दे दिया है already तो आपको पता है कि इस exam में क्या-क्या पूछे जाते हैं और कौन-कौन से topic से यहां से कोश्य होते हैं तो आपको वो काम करना है आपको syllabus उठाना है अब जो चौथा है यहां पे दोस्तों वो है आपका previous year paper previous year का जो paper है हमारा वो पढ़ना क्यों जरूरी है इसके पीशे कारण है क्योंकि यहां से हमें exam के pattern के बारे में पता चलता और बिहार एक ऐसा स्ट्रेट है जहां पर कोई भी एक्जाम अगर आप लोग ने देखा होगा तो एक ही pattern पर लगातार चला रहा है मतलब कि topic सारे वही हैं बस question बदल जाते हैं question का जो pattern है वही रहता है तो हमें वहां से topic clear होते हैं जैसे कि अगर हमें बोल दिया जाए कि science में क्या पढ़ना है तो science तो एक बहुत बड़ा सिनारियो है जहां पर आपको environmental science भी पढ़ना है chemistry science भी पढ़ना है physics science भी पढ़ना है biology भी पढ़ना है तो यहां से हमें कौन-कौन से topic उठा के पढ़ने हैं वह आपको syllabus में दिखेगा और फिर आपको previous year के paper में दिखेगा कि हमें कौन-कौन से subject स सब्सक्राइब से कोशन दिए गया है previous year में तो जब आपका previous year वाला section clear हो जाए तब आपको पांचवा नियम ध्यान रखना होगा इन सब के अलावा आपको अपने गोल पे concentrate करना होगा यह गोल क्या है जी हां मैं इसके बारे में चर्चा करना सुरवात महीं करना चाहता था लेकिन ध्यान रखेगा यह गोल आपको clear होना चाहिए कि आपको दरोगा भनना है न या बीपीए सी विदेरे सांट में या भीहाग सिपाही विदेरे सांट में तो आपको अपना जो है गोल क्लिए उपना होगा ठीक है, तो आपको अपना क्या है? गोल क्लियर रखना होगा गोल क्लियर रखते समय एक बात ध्यान रखेगा कि दरोगा की त्यारी कर रहे हैं तो हमें स्टार्टिंग से उठा कर अपने P.E.T. को भी साथ लेके चलना होगा ठीक है यानि कि गोल क्लियर रहेगा तो PT मेंस तो अपनी का लीजेगा चलिए इतना पढ़िएगा आप यहां से कि यह तो निकल जाएगा लेकिन हमारे PT का क्या तो आपको पहले दिन से ग्राउंड पे उतरना पड़ेगा जी हम मैं आपको पिछली बार भी रणिती में यह बात रखा था कि आप जो है आज से ही अपने आपको ग्राउंड पे ले जाएगे चाहे आप एक साल के बाद आपका एक्जाम हो या डेर साल के बाद हो कोविट जैसा कोई भी महामारी देश में आ जाए तो आपका एक्जाम इस्थागित हो सकता है लेकिन अपने आपको आप फिट नहीं रखेगा तो आप वहीं पे फेल हो जाएगे पीटी मिंस निकाल कर बाहर हो जाएगा तो यह पांच जो आपके इस रणीती के मैंने स्तम रखे हैं इस पे आप जरूर फोकस कीजे और आगे बढ़िए अब जो है यहाँ पे यह चीज कि आपके पास कौन-कौन से बुक्स होने चाहिए है ना कि आप जो है इसकी तयारे में लगे रहे तो बुक्स के लिए मैं आपको सिर्फ चार बुक बताने जा रहा हूं ठीक ध्यान रखेगा चुकि पीटी में सबसे ज्यादा अगर कहीं से टॉपिक से कोशन होते हैं तो को होता है करेंट अफेर के लिए आपको मैं बोलूँगा करेंट अफेर के लिए आपको मैं बोलूँगा एक तो इस पीडी सब्सक्राइब यहां से टॉपिक और स्टैटिक पार्ट आपको लेकिन आपको जो है इसके साथ एक और पुस्तक रखनी होगी वह है अब यह जो बुक है देखिए मैं क्यों बता रहा हूँ क्योंकि अभी इसका जो नया संस्क्रण आने वाला है हो सकता है कि वह 15 से लेकर 18 महीने तक करेंट देश में होगा और आप लोग जो जब BPSC का एक्जाम जो छातर दिये है और या विहार दोगा जो दिये हैं उसमें आप लोग करेंट पार देखें होगे कि एक साल पुराना करेंट अफर उठागे पूछा गया है कम से पिएक साल का तो करेंट अफर के लिए बनता है तो यहां से और पर इपके लिए दो महीने का तो वहां से भी आप लोग इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं वह नहीं को आप खरीद लिजेगा ज्यादा महेंगे नहीं होती है अब देखिए एक पॉर्सन होते हैं हमारे यहां पर जीके का अब जीके में आपको मैं दो बुक बताऊंगा उसके अलावा बुक मत लिजेगा एक तो लुसेंट का समान निग्यान ले सकते हैं या पिर आप जो है क्राउन पॉब्लिकेशन का बुक आता है दोस्तों यह बुक ले सकते हैं समान निग्यान का ठीक है यह दोलों बुक कोई i a subject div ले लीजिएगा ऊइगा गुकुः लेकर अगर लुसेंट लेते हैं subjective तो इस बात को ध्यान रखेगा आपको एक साथ साथ-साथ यहां से इन दोनों किताब का एक तरह से कहें तो सार संग्रा है सारे कोशन उठाके यहां पर वन लाइनर के तो यह आपके रिविजन के लिए बुक हो सकता है तो जीके यहां से कवर हो जाएगा ठीके में आपका हिस्ट्री जोग्राफी पॉलिटी और इन्वार्मेंट साइंस वेगरा रहता है और कुछ स्टैटिक जीके जहते हैं जो कि आपको लुसेंट पर देखने को पीशे मिल जाएगा बुक पे तो वह मैं कवर क स्टैटिक का साइने, लुसेंट पर जो समान्य विज्ञान है और यह जो है मैं आपको कभर करवा रहा हूं अपने एक सब्सक्राइब और वहां से मैं आपको रोज प्रैक्टिस भी करवाऊंगा साम को तो वह मैं टाइम अभी बताऊंगा इस वीडियो को बना रहा हूं इसको नहीं क्लियर कर रहा हूं ठीक है अब यह चीज़े हो गई दोस्तों की हमारे बुक्स हो गया प्रिटी के लिए सिर्फ बता रहा हूं है अब जो है आपको यहां पर एक चीज़ सब्काव बनेगा कि हमें इतने सारे चीज़ पढ़ें तो हमको याद कैसे रहे तो मैंने बोला कि आपको गोल आपको सेट करना होगा कि आपको दरोगा मतलब दरोगा बनना है डबल इस्टा अब इसमें प्रिविए से प्रिपर से आपको क्या फैदा होगा यहां से आप करेंगे लेंगा कि सभी पर तो आप पढ़ना पड़ेगा एक साल का कम से नहीं हाँ से लेकिन यहां से जो लिंक करेंगे जी के और जीए वाले सेक्शन को कि हमें जो है उस subject में माले जे कि आप science पढ़ रहे हैं और या history पढ़ रहे हैं तो subject में कहां से किस topic से किस topic से question पूछे जा रहे हैं exam में वो आपको यहां से cover होगा previous year तो यही एक run की है जो कि आपको सफर बना सकती है आपके परीश्या में आपको double star जुड़िये हम लोगों से और कोसीज करने वालों की कभी हार नहीं होती है तो इसलिए कोसीज करते रहे हैं मेहनत कीजेगा सब मिलेगा जल्द ही आप लोग के लिए प्रैक्टिस सेट लेकर आएंगे टेली ग्राम पर जुड़े रहे हैं वहाँ पर मैं टाइमिंग बता दू है जो कि आपके परिक्षा में इंपोर्टेंट होंगे जैहिंद मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में धन्यवाद